भारतीय cricket कंट्रोल बोर्ड BCCI की तरफ से एक बड़ा फैसला सामने आया है। अफगानिस्तान को वर्ल्ड cricket में आगे बढ़ाने के बाद अब उन्होंने नेपाल की टीम की तरफ मदद का हाथ बढ़ाया है। BCCI की ओर से नेपाल की टीम को पहुंचाई जा रही मदद के तहत टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की तैयारी में पड़ोसी देश नेपाल की मदद करने के लिए BCCI फ्रेंडशिप कप नाम से एक ट्राई सीरीज कराने जा रही है। नेपाल cricket की ओर से इसका शेड्यूल भी जारी कर दिया गया है। आइए मैं आपको बताती हूँ क्या है पूरा मामला। मैं हूँ सपना और आप देख रहे हैं प्रदेश। भारतीय cricket कंट्रोल बोर्ड दुनिया का सबसे अमीर cricket बोर्ड है, जिसके नाते वो अक्सर दूसरी टीमों को प्रोत्साहित करने के लिए उनकी मदद करता रहता है। इस बार BCCI ने पड़ोसी देश नेपाल की मदद के लिए आगे हाथ बढ़ाया है। BCCI ने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के राइजिंग टीम नेपाल की मदद करने के लिए एक फ्रेंडशिप कप नाम के ट्राई सीरीज कराने का ऐलान किया है, जिसके तहत नेपाल की cricket team T twenty world cup की तैयारियों के लिए भारत आएगी। टीम यहाँ सात मुकाबले खेलेगी। ये ट्राई सीरीज भारत के गुजरात और बड़ौदा टीम और नेपाल cricket टीम के बीच खेली जाएगी। नेपाल cricket की ओर से भारत में खेले जाने वाले इस ट्राई सीरीज के शेड्यूल का ऐलान भी कर दिया गया है, जिसके तहत नेपाल और गुजरात बड़ौदा cricket टीम सात मैचों की सीरीज खेलेगी। ये सीरीज की शुरुआत 31 मार्च को होगी और फाइनल 7 अप्रैल को खेला जाएगा। हर टीम अन्य दो टीमों से दो बार भिड़ेगी और टॉप दो टीमें खिताब के लिए आमने सामने होंगी। अब इस सीरीज के फ्रेंडशिप कप को एक वर्षीय आयोजन बनाने का भी प्रस्ताव रखा गया है, जो देशों के cricket समुदाय के भीतर दोस्ती और खेल भावना को बढ़ावा देने के रूप में काम करेगा। आप ऐसे ही देश और दुनिया की खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ प्रदेश तक पर। आप हमें फॉलो कर सकते हैं इंस्टा, ट्विटर और फेसबुक पर, और हाँ, YouTube पर सब्सक्राइब करना ना भूलें।